Hello everyone, very very good morning, welcome back to my channel. मैं हूँ श्वेता, मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सुबह का टाइम है एंड मैंने अभी कपड़े लगाए हैं तो वही मैं आ, कपड़ों को फैला रही हूँ, धुल गए थे। और आज धूप बहुत तेज़ हो रही है। अब बस यहाँ मुंबई में गर्मी पड़ना स्टार्ट हो गया है। आप लोग के शहर का क्या हाल है मुझे कमेंट करके बताइएगा। मुझे पता चला कुछ शहरों में तो बारिश भी हुई है, तो कैसा है वहाँ पर मुझे कमेंट करिएगा। यहाँ तो बहुत ज़्यादा गर्मी जो है वो स्टार्ट होने लग गई है। हर दिन मतलब हर एक नेक्स्ट डे जो है वो एक दो टेम्परेचर जो है वो बढ़ ही जाता है, एक दो डिग्री। सो इसी तरह से यहाँ पे चल रहा है। Hello everyone, very very good morning, welcome back. और अभी मैं ईरा को नहला करके तैयार करके उसको सुलाने जा रही हूँ। और आज मैंने सोचा है कि मेरे को हेयर कट के लिए भी जाना है, तो चलते हैं, देखते हैं आज कौन सा हेयर कट कराती हूँ और क्या-क्या होता है, वो सारी बातें इस व्लॉग में शेयर करने वाली हूँ। और, और बढ़िया है सब। और पीहू का आज टेस्ट है, वो गई है स्कूल और देखते हैं उसका टेस्ट आज का कैसा होता है। एक दो दिन में ये टेस्ट ख़त्म हो जाएंगे, उसके बाद फिर आपको एक अच्छी सी न्यूज़ भी मिलने वाली है, तो बने रहिए मेरे चैनल पे एंड अच्छे अच्छे व्लॉग्स देखते रहिए, क्योंकि इसके बाद बैक टू बैक बहुत अच्छे अच्छे व्लॉग्स आने वाले हैं। सो कुछ तो सरप्राइज़ भी है आप लोगों के लिए। सो देखिए कि क्या-क्या मैं आपके साथ शेयर करती हूँ आगे आने वाले व्लॉग्स में। मैं भी बहुत एक्साइटेड हूँ आगे जो जो होगा वो सारी बातें शेयर करने के लिए आपके साथ। तो चलो अभी मैं ईरा को सुला देती हूँ, उसके बाद आफ्टरनून में आज चलेंगे हम हेयर कट कराने के लिए, तो आपको भी लेकर के चलूँगी। तो अभी मैं यहाँ पे यूज़ करने जा रही हूँ Mamaearth baby milky soft head to toe wash with oats milk and calendula, जो कि बहुत ही अच्छा है बेबीज़ के लिए। एंड, uh, इस ये जो फार्मूला है ये टीयर फ्री है एंड टॉक्सिन फ्री है, तो किसी भी तरह का आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। जब आप बेबी के ऊपर यूज़ करेंगे तो उसमें उसे किसी भी तरह के, uh, टीयर्स आने की प्रॉब्लम नहीं होगी। ये डर्मेटोलॉजिकली टेस्टेड है, पीएच बैलेंस मेंटेन करता है एंड ये जीरो टू फाइव मंथ्स के बेबी के लिए आप यूज़ कर सकते हैं एंड मेड सेफ़ है। आप सब जानते हैं mamaearth की जो ब्रांड है ये हमारी इंडियन ब्रांड है, इसमें किसी तरह का भी हार्मफुल केमिकल यूज़ नहीं होता है। एंड mamaearth की जो प्रोडक्ट हैं वो अब हमारे नियर बाय स्टोर पे भी मिलते हैं, लेकिन अगर आप ऑनलाइन लेना चाहते हैं तो मैं आपको इसका लिंक दे दूंगी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, साथ में अपना एक कूपन कोड दे दूंगी जो कि आपको स्क्रीन पर शो हो रहा है। आप अगर इसे यूज़ करते हैं तो आपको एक्स्ट्रा ट्वेंटी परसेंट ऑफ मिलेगा mamaearth.in पर। बॉडी वॉश यूज़ करने के बाद यहाँ पे हम यूज़ करेंगे mamaearth का मिल्की सॉफ्ट बेबी लोशन, जो कि again oats milk and calendula से मिलकर बना हुआ है। ये 24 आवर्स तक आपकी बॉडी को मॉइस्चराइज रखता है एंड ये सर्टिफाइड है और इसमें टॉक्सिन फ्री है, बच्चों को बिल्कुल भी हार्म नहीं करता है, डर्मेटोलॉजिकली टेस्टेड है एंड ये भी जीरो प्लस ईयर्स के बच्चों के लिए आराम से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। 400 हंड्रेड एम एल का इसका जो बॉटल है वो है एंड यूज़ करना बहुत ईजी है। जब आप दोनों प्रोडक्ट एक साथ यूज़ करते हैं तो उसका अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिलता है। तो मैं अपने बच्चों के यही यूज़ करती हूँ, सो आपके साथ टाइम टू टाइम शेयर करती रहती हूँ। अगर आप इस प्रोडक्ट को लेना चाहते हैं तो ये प्रोडक्ट ऑनलाइन भी अवेलेबल है, Amazon, Nykaa, Flipkart, Purplle पर इजीली अवेलेबल है। आप मेरा कूपन कोड यूज़ करना मत भूलिएगा।
एंड mamaearth ने अपनी एक ऑफिशियल ऐप भी लॉन्च कर दी है, तो आप आराम से अपने प्रोडक्ट को परचेज़ कर सकते हैं। ये काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है। User get early access to sale and get extra discount. Okay guys, welcome back and good afternoon. मैं जा रही हूँ आज हेयर कट कराने के लिए। आ गया है शुभ मुहूर्त मेरे बालों का। अरे ईरू को देखो यहाँ पे कितनी एक्साइटेड हो रही है। पीहू के डैडी पीहू को लेके गए हैं हेयर कट के लिए। मैं जा रही हूँ अब ईरू को साथ लेकर के।
उधर अलाउड नहीं है।
तो मैं पहुंच गई हूँ, मेरे घर के पास ही पार्लर था, वहाँ पे हेयर कट कराने के लिए। और ईरा के साथ ये सब काम करना थोड़ा मुश्किल होता है, तो अभी वर्मा जी ईरा को पकड़ रखे हैं और आपको पीछे से अब हमेशा बैकग्राउंड में ईरा का ही म्यूज़िक सुनाई देता होगा। तो यहाँ पे मेरा हेयर वॉश कर रहे हैं, वैसे वॉश था बट फिर भी उन्होंने कहा कि थोड़ा सा हेयर वॉश करना पड़ेगा। सो बस यहाँ पे सबसे पहले मेरा हेयर वॉश किया जा रहा है। उसके बाद मैं बता रही थी इनको कि कौन सा हेयर कट करना है, कैसे करना है, मैं क्या चाहती हूँ। तो मैंने बताया उनको कि मैं चाहती हूँ थोड़ा सा फ्लफ़ी रहना चाहिए एंड मैं ज़्यादा लेंथ भी छोटी नहीं करवाना चाहती हूँ। बट आप लास्ट में देखिएगा हुआ क्या है, आपको सब कुछ देखने को और पता चल जाएगा, मतलब देखने को और सुनने को तो मिल ही रहा है ये सारी मेरी बातें। तो अच्छा, मुझे एक कमेंट भी आया था कि वो मेरा हेयर कट का व्लॉग देखना चाहते हैं। कोई मेरे एक सब्सक्राइबर थे, उन्होंने मेरे को कमेंट किया था, तो आज उनकी विश भी पूरी हो गई है। काफ़ी दिन से वो बोल रहे थे आप हेयर कट कब कराएंगी, कब कराएंगी, तो फाइनली मैंने हेयर कट जो है वो अपना करा लिया है। नया लुक मेरा कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलिए बातें बहुत हो गई, अब आप देखिए और म्यूज़िक के साथ मैं इसको सेट करती हूँ, फिर बताइएगा कि मेरा नया लुक आपको कैसा लगा। तो ये है मेरा नया लुक। I hope आपको अच्छा लग रहा होगा, बट अभी तो मुझे ये बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा है। खैर अभी जब ये सेट हो जाएगा तो आप इसको देखिएगा। अच्छा, मैं सोच रही थी कि आ, मैं वॉल्यूम यहाँ पे सेट करूँगी, बट मैं मतलब मैं इसमें वॉइस ओवर नहीं करूँगी, बट मैंने देखा कि म्यूज़िक चल रहा था तो कॉपीराइट आ जाता, तो मुझे यहाँ पे वॉइस ओवर करना पड़ा। तो यहाँ पे मेरा आगे का जो है वो हेयर कट हो रहा है, मतलब फ्लिक्स जो है वो निकाली जा रही हैं। पहले भैया ने काटा था पर वो मुझे थोड़ी लंबी लग रही थी, फिर मैंने बोला कि आप थोड़ा सा इसको और कट कर दीजिए। और मैंने यहाँ पे एक जो हेयर कट करते हैं उन्हीं भैया को ये अपना फ़ोन दे दिया था कि थोड़ा सा आप रिकॉर्ड कर दीजिए। सो वही वो ये हंस रहे थे यहाँ पे कि आप मेरी रिकॉर्डिंग कर रहे हो। वैसे मैं जब भी यहाँ पे आती हूँ तो मैं रिकॉर्ड करती ही हूँ।
तो बहुत छोटे कर दिए वैसे तो।
तो सुना आपने वर्मा जी की बात, वो तो बोल रहे हैं बहुत छोटे कर दिए और उन्हें नहीं अच्छा लग रहा है, बट अब तो क्या कर सकते हैं, अब तो कट गया जो कट गया। सो, देखते हैं कि अभी ये बाल मेरे कब तक रहते हैं। आपका जो मन मनपसंद haircut होता है ना, वो मिलना थोड़ा सा मुश्किल होता है। सो, खैर कोई बात नहीं, अब आप लोग बताइए कि मेरे बाल कैसे लग रहे हैं। बाकी तो देखते हैं कि क्या होता है। और बस चलिए अब चलते हैं घर। और ईरा भी देखिए अभी डैडी की गोद में थी, अब वो मेरे पास आ गई है। इतनी देर में मुझे भूख लग गई थी। ये लोग ने जो है जूस पिया था, तो ये बोले कि तुम भी चलो आ, कोई एक जूस पी लो। तो मेरा मन था चीकू शेक पीने का, वही मैं यहाँ पे पी रही हूँ। तो इसी के साथ मैं ये व्लॉग यहीं फिनिश कर देती हूँ। I hope आपको अच्छा लगा होगा। मिलती हूँ कल एक और अच्छे से इंटरेस्टिंग से व्लॉग के साथ।